डियर स्टूडेंट्स, ग्रीटिंग्स। आज के इस वीडियो में हम लोग बिजनेस स्टैटिस्टिक्स चैप्टर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर लेने जा रहे हैं। चैप्टर का नाम है अपकिरण और विषमता। इस चैप्टर से किसी भी कंपटीशन एग्ज़ाम, कोई भी कंपटीशन एग्ज़ाम हो, कॉलेज लेक्चरर का हो या जूनियर अकाउंटेंट हो या स्टैटिस्टिकल ऑफिसर हो, इस चैप्टर से दो या तीन क्वेश्चन या उससे ज़्यादा क्वेश्चंस आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। डिस्पर्सन, अपकिरण क्या होती है? अगर हम डिस्पर्सन की बात करें तो ये अंग्रेजी शब्द लिया गया डिस्पर्स से। डिस्पर्स शब्द का अर्थ है किसी चीज़ का फैलाव, फैलना। डिस्पर्सन का अर्थ हुआ फैलाव। अब ये फैलाव आप कैसे देखेंगे? देखिए इस ग्राफ के अंदर जो ये पहले दो ईयर 2000 का डेटा दिया गया है, यहाँ जो फैलाव है बहुत कम है। 2015 का यही डेटा फैलाव अगर आप देखते हैं तो वो दोनों तरफ फैल गया है। इसे हम अपकिरण कहेंगे। मीन्स ईयर 2000 के अंदर बहुत ही क्लोज सेंटर पॉइंट से बहुत ही क्लोज डिस्पर्सन है, जबकि 2015 के अंदर सेंटर पॉइंट से दोनों तरफ का फैलाव वाइड है, ज़्यादा है। तो अपकिरण के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें आप हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले डिस्पर्सन को द्वितीय श्रेणी का माध्य कहा जाता है, सेकंड का लेवल मेजरमेंट कहा जाता है इसको। इसके दो तरीके के माप होते हैं, निरपेक्ष माप और सापेक्ष माप। निरपेक्ष माप वास्तविक इकाई में लिखा जाता है, जैसे आप जिसकी गणना कर रहे हैं, आयु की गणना कर रहे हैं, ऊंचाई की कर रहे हैं, आय, मजदूरी इत्यादि को उसी की वास्तविक इकाई में लिखा जाता है। परंतु याद रखिए, निरपेक्ष माप तुलना के योग्य नहीं होते। सापेक्ष माप या तो हम अनुपात में बताते हैं या प्रतिशत में बताते हैं, क्योंकि ये अनुपात और प्रतिशत में है इसलिए तुलनात्मक होंगे। इनकी मदद से दो सीरीज के बीच में, दो चरों के बीच में हम तुलना कर सकते हैं। अब आते हैं अपकिरण की रीतियों पर। कौन-कौन से मेथड्स हमारे पास अवेलेबल हैं। दो तरीके की हैं, गणितीय रीतियां और बिंदु रेखीय रीति। गणितीय रेखीय गणितीय विधियों में लिमिट आधार पर हमारे पास तीन हैं, विस्तार आधारित विस्तार, अंतः चतुर्थक विस्तार, शतमक विस्तार। विचलन आधारित में हमारे पास तीन हैं, चतुर्थक विचलन, माध्य विचलन, प्रमाप विचलन। इन सभी के बारे में इसी वीडियो में हम लोग आगे डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। बिंदु रेखीय विधि में हमारे पास एक मेथड है लॉरेंज वक्र।
चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहला रेंज से। रेंज विस्तार, अर्थात एक सीरीज का सबसे हाईएस्ट पॉइंट और सबसे लोएस्ट पॉइंट, इनके बीच का जो अंतर होगा वो रेंज कहा जाएगा। सिंपल सा फॉर्मूला है, highest value minus lowest value. और यदि आप उसका सापेक्ष माप निकालने जा रहे हैं, सापेक्ष माप के लिए आपको गुणांक निकालना होगा जिसको हम नाम देंगे कॉफिशिएंट। तो कॉफिशिएंट ऑफ रेंज सापेक्ष माप हो जाएगा highest value minus lowest value divided by highest value plus lowest value. तो याद रखिए, जब सिंपल हमने फॉर्मूला लगाया आर का, रेंज का, तो ये निरपेक्ष माप था, और जब कॉफिशिएंट हम निकालेंगे तो ये सापेक्ष माप होगा। अगर हम रेंज के उपयोग की बात करें तो इसका उपयोग जैसे तापक्रम की सबसे अधिकतम कितना रहा किसी एक पर्टिकुलर सीजन में, कितना लोएस्ट रहा, उत्पादित वस्तु की किस्म नियंत्रण कि उसमें किस लेवल तक कंट्रोल किया जाना चाहिए, कितना अधिकतम होगा, कितना न्यूनतम होगा, ब्याज व विनिमय दरों में परिवर्तन की जानकारी कि ब्याज की पिछले साल में हाईएस्ट रेट क्या रही, लोएस्ट रेट क्या रही, स्टॉक बाजार में किसी कंपनी का उतार चढ़ाव कितना चल रहा है, वहां हाईएस्ट और लोएस्ट इस रेंज का इस्तेमाल किया जाएगा। रेंज के बाद में फ्रेंड्स हमारे पास है इंटर क्वार्टाइल रेंज, अंतर चतुर्थक विस्तार या अंतर चतुर्थक विस्तार। इसका अगर हम फॉर्मूला की बात करें इंडिविजुअल सीरीज, डिस्क्रीट सीरीज और कंटिन्यूस सीरीज में, प्रिय मित्रों फॉर्मूलाज आप लोगों को याद होने चाहिए, क्योंकि मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा कि कई बार तो फॉर्मूलाज पर क्वेश्चन बताए गए हैं, पूछे गए हैं। आईक्यूआर का फॉर्मूला आप याद कीजिए, क्वार्टाइल थ्री माइनस क्वार्टाइल वन, और इसका जब आप गुणांक निकालेंगे तो quartile three minus Q one divided by Q three plus Q one. यहाँ पे आप एक और चीज़ याद करिए, प्रथम चतुर्थक का विस्तार प्रश्न में पूछ लिया जाए तो आप फॉर्मूला लिखेंगे क्यू वन जो क्वार्टाइल वन है उसमें से उस सीरीज की जो मिनिमम वैल्यू है वो घटा दीजिए। अंतिम चतुर्थक का विस्तार पूछा जाए तो मैक्सिमम वैल्यू में से क्वार्टाइल थ्री को घटा दीजिए, मीन्स हंड्रेड परसेंट में से सेवेंटी फाइव परसेंट वैल्यू को घटा दीजिए, तो जो डिफरेंस आएगा वह अंत, अंतिम चतुर्थक का विस्तार होगा। अब चलते हैं शतक विस्तार पे। इसमें भी तीनों सीरीज का फॉर्मूला सेम है। आपको परसेंटाइल रेंज निकालने के लिए फॉर्मूला लिखना है percentile 90 minus percentile range, means 10% से 90% के बीच की रेंज को आप यहाँ कैलकुलेट कर रहे हैं। इसका सापेक्ष माप का फॉर्मूला रहेगा percentile 90 minus percentile 10 divided by P ninety plus P ten. तो ये तीनों लिमिट वाले विस्तार हो गए हमारे पास में। अब हम चलते हैं डेविएशन बेस पे। सबसे पहला क्वार्टाइल डेविएशन, याद रखिए इसे सेमी आईक्यूआर भी कहा गया है, हिंदी में चतुर्थक विचलन या अर्ध अंतः चतुर्थक विस्तार।
अब फॉर्मूलाज पे आते हैं तो इंडिविजुअल डिस्क्रीट और कंटिन्यूस सीरीज में सिंपल सा फॉर्मूला दिया गया है, quartile deviation equals to quartile three minus quartile one divided by two. और जब इसके कॉफिशिएंट की बात करेंगे तो quartile three minus Q one divided by Q three plus Q one. पर यहाँ मैं आपको एक इम्पोर्टेंट बात बता रहा हूँ जो कंपटीशन एग्जाम में पूछी जा सकती है। यदि सममित वितरण है, सममित वितरण में मीडियन में अगर क्वार्टाइल डेविएशन को ऐड कर दिया जाए तो क्वार्टाइल थ्री कैलकुलेट हो जाएगा। मीडियन से क्वार्टाइल डेविएशन को घटा दिया जाए तो पहला क्वार्टाइल कैलकुलेट हो जाएगा। इस इक्वेशन की मदद से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। क्वार्टाइल डेविएशन के हम यूज की बात करें तो अगर सीरीज का पहला पॉइंट और लास्ट पॉइंट अगर खुले शीर्ष वाला है, वहां पे हमारे पास पॉइंट्स मालूम नहीं है, बिलो ट्वेंटी लिख दिया और एंड पता, शुरुआत पता नहीं है, या बिलो एटी, अबव एटी लिख दिया और अंत पता नहीं है, तो उस केस में चतुर्थक विचलन सर्वोपयुक्त माप होता है। इसी तरह से अगर हम इसके क्वेश्चन की बात करें तो कॉलेज लेक्चरर एग्जाम 2014 में प्रश्न पूछा गया कि यदि प्रथम चतुर्थक 142 हो, अर्ध चतुर्थ अर्ध अंतर चतुर्थक विस्तार 18 हो, तो बंटन को सममित माध्य मानते हुए मध्य का मूल्य क्या होगा। Q1 आपको दे रखा है, देखिए Q1 दे रखा है और सेमी IQR अर्ध अंतर चतुर्थक विस्तार मतलब क्वार्टाइल डेविएशन 18 दे रखा है। तो इस फॉर्मूले की हेल्प से आप Q1 की वैल्यू और सेमी IQR की वैल्यू रख के और Q3 की वैल्यू निकाल लेंगे। और क्योंकि सममित वितरण कहा गया है तो Q1 और Q3 divided by two करेंगे, Q3 plus Q1 divided by two करेंगे तो आपकी मध्यिका कैलकुलेट हो जाएगी, 160 कैलकुलेट हो जाएगा। आगे चलते हैं इस प्रश्न के बाद अगला जो डेविएशन बेस हमारे पास है वो है माध्य विचलन, मीन डेविएशन। पहले फॉर्मूलाज देख लेते हैं। माध्य विचलन तीनों माध्य से लिया जाता है, मीन से, मीडियन से और मोड से। यहाँ पर हम माध्य से, मीन से अगर हम डेविएशन ले रहे हैं तो डेल्टा एक्स बार लिखेंगे, इस तरीके का डेल्टा का साइन बनेगा, एक्स बार लिखेंगे, मॉड्यूलस लगेगा, modulus sigma d x bar. Modulus का मतलब हो गया आपको इस माध्य विचलन की गणना करते समय जब आप माध्य से विचलन ज्ञात कर रहे हैं, अंतर ज्ञात कर रहे हैं, तो साइन को इग्नोर कर देंगे, माइनस साइन प्लस साइन को आप ध्यान नहीं देंगे, सभी साइंस आप प्लस मानते हुए उनकी टोटल लगाएंगे। कॉफिशिएंट निकालने के लिए फॉर्मूला हो जाएगा coefficient of delta x bar equals to delta x bar divided by x bar. Median से आप जब यही निकाल रहे हैं तो एक्स बार की जगह मीडियन लिख लीजिए, modulus sigma D M divided by N. Coefficient of delta M निकाल रहे हैं, मीडियन निकाल रहे हैं, तो delta M divided by median. Mode से आप कैलकुलेशन कर रहे हैं तो delta Z equals to sigma modulus modulus sigma delta deviation from mode divided by N. Coefficient of delta Z, delta Z divided by Z. ये हो गए फॉर्मूलाज की बात। अब चलिए कुछ इसके इंपॉर्टेंट एजम्पशंस के बारे में बात करते हैं। तो माध्य विचलन अपने मूल को परिवर्तित करने पर अपरिवर्तित रहता है। मीन्स पूरी सीरीज में आप प्लस दो दो कर देंगे तो माध्य विचलन का उस पर कोई असर नहीं आएगा। पूरी सीरीज में आप माइनस माइनस दो दो कर देंगे तो भी सीरीज पर कोई अंतर नहीं आएगा। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि उसके अनुपात मतलब अनु, अनुमाप मतलब स्केल में परिवर्तन करें तो जिस स्केल में जिस अनुपात में आप परिवर्तन कर रहे हैं उसी अनुपात में डेल्टा मीन डेविएशन चेंज होगा। इस अनुपात को हम बी से डिनोट करेंगे, से दर्शाएँगे और जो फॉर्मूला बनेगा mean deviation of y equals to b जो अनुपात है into mean deviation of x। यहाँ b का क्या मतलब है वो मैं आपको समझाता हूँ कि मान लीजिए x और y दो सीरीज हैं, आप रिग्रेशन प्रतिगमन समीकरण जो होता है y equals to a plus b x, उसकी मदद से यहाँ पे b की कैलकुलेशन करनी होगी। मॉड्यूलस इसलिए लगाया गया है कि आपको साइन का इग्नोर करना है। यदि उदाहरण लेते हैं, यदि x तथा y चरों के मध्य ये रिलेशन है 5x plus four y equals to forty से संबंधित है और x का माध्य विचलन आपको दे दिया 8.15, अब बताइए y का माध्य विचलन क्या होगा। तो चलिए कैलकुलेशन करके देखते हैं। इनके बीच का जो रिलेशन है वो है 5x plus four y equals to forty. Y factor को इधर रखते हुए बाकी सबको आप राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर दीजिए। 5x right hand side जाएगा प्लस फोर्टी, फोर डिवाइड बाय हो जाएगा, तो जो ये वैल्यू होगी इसे आप a कहेंगे, प्लस x के साथ जो वैल्यू होगी उसे आप b कहेंगे, bx कहलाएगा। तो b की जो वैल्यू होगी वो फाइव अपॉन फोर हुई, मॉड्यूलस b की वैल्यू फाइव अपॉन फोर हो गई। अब आप ये फॉर्मूला जो मैंने आपको बताया था mean deviation of y equals to b जो 5.4 है into mean deviation of x 8.15 जो प्रश्न में दे रखा है, आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपका आंसर हो जाएगा 10.19। इस तरीके से ये भी एक हमारे लिए प्रैक्टिकल एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुआ। डिस्क्रीट और कंटिन्यूस सीरीज में फॉर्मूलाज लगभग वही हैं, बस आपको इसमें मॉड्यूलस के साथ फ्रीक्वेंसी को साथ में मल्टीप्लाई करना है।
तो फार्मूलाज को आप अच्छे से ध्यान रखें, क्योंकि फार्मूलाज का सिलेक्शन आपसे कई बार गलत हो जाता है एग्जाम में, तो नंबर कटने के चांस हो जाते हैं। अब आते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पर, वो है स्टैंडर्ड डेविएशन, जो कि पूरी सीरीज के जितने भी पद हैं, विभिन्न पदों के मूल्यों से आपको समांतर माध्य से प्राप्त विचलन, सभी एक्स वैल्यूज से समांतर माध्य निकालते हुए आपको उसका विचलन निकालना है, डेविएशन निकालना है, अंतर निकालना है, उस अंतर का स्क्वायर करना है, डी का स्क्वायर करना है, डेविएशन का स्क्वायर करना है कि समांतर माध्य का वापस आप उसका एवरेज निकालेंगे और उसका अंडर रूट निकाल देंगे, तो इसे आप स्टैंडर्ड डेविएशन कहेंगे। स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने में केवल समांतर माध्य का उपयोग होता है। जैसे मैंने आपको अभी बताया था, मीन डेविएशन में तीनों का उपयोग होता है, माध्य मध्य का बहुलक, जबकि स्टैंडर्ड डेविएशन में केवल समांतर माध्य का उपयोग होता है। एक और इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये समस्त मूल्यों पर आधारित होता है। एक्स सीरीज में अगर एक भी वैल्यू आप चेंज करेंगे तो स्टैंडर्ड डेविएशन में उसका अंतर आ जाएगा। फॉर्मूला पे चलते हैं। इंडिविजुअल सीरीज में देखिए सामने आपके डायरेक्ट मेथड, मतलब एक्स बार से समांतर माध्य से अगर आप डेविएशन लेते हैं तो फॉर्मूला दिया गया है standard deviation equals to under the root sigma D square upon N. Shortcut method से एज्यूमिंग मीन लेते हुए जब आप अपना डेविएशन निकाल के फॉर्मूला के, फॉर्मूला के अंदर रखेंगे तो फॉर्मूला देख लीजिए, याद कर लीजिए, under the root sigma D X square upon N minus bracket में sigma D X upon N का होल स्क्वायर। और इसका एक ऑल्टरनेटिव फॉर्मूला है, फॉर्मूला लगभग सेम है, ऑल्टरनेटिव है, फॉर्मूला हमें याद होना चाहिए one upon nine, one upon N under the root, बाकी की इंफॉर्मेशन सेम है। शॉर्टकट मेथड में ये फॉर्मूला लगेगा। डिस्क्रीट और कंटिन्यूस सीरीज में आपको फ्रीक्वेंसी को साथ में जोड़ना होगा, फॉर्मूला सेम है, डी स्क्वायर अपॉन एन, बस एफ साथ में लग गया तो एफ से डेविएशन को मल्टीप्लाई करना होगा, उसके बाद में आप फॉर्मूला में रखेंगे। अब कुछ इसके इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज और हैं। स्टैंडर्ड डेविएशन का जो एक मान्यता है कि स्टैंडर्ड डेविएशन अगर दो तीन सीरीज का निकाल दिया गया है, उन दोनों तीनों सीरीज का अगर आपको सामूहिक प्रमाप विचलन निकालना है तो आप जो स्क्रीन पे आपको फॉर्मूला नजर आ रहा है उसकी मदद से निकाल सकते हैं। Standard deviation one two three under the root N one, मतलब पहली सीरीज का नंबर ऑफ आइटम्स, ब्रैकेट में स्टैंडर्ड डेविएशन फर्स्ट सीरीज का स्क्वायर प्लस डिफरेंस जो आपको कंबाइंड मीन से निकालना होगा उसका स्क्वायर एन, यही formula N two plus N three के साथ में लगेगा, सेम कॉपी आपको करना है, divided by N one plus N two plus N three.
इसके बाद विचरण, वेरिएंस, स्टैंडर्ड डेविएशन का स्क्वायर फार्मूला है इसका। और नेक्स्ट जो फार्मूला आपके इस स्क्रीन पे है coefficient of variance, most important formula, क्योंकि यदि आपसे विचरणशीलता प्रश्न में पूछी जाए या संगतता प्रश्न में पूछी जाए तो आपको इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करना होगा, standard deviation divided by X bar into hundred. ये प्रतिशत में ज्ञात होगा और इस प्रतिशत की मदद से आप बता सकते हैं कि जिसका प्रतिशत सबसे ज़्यादा है वो विचरण अधिक है, विचलित है, विचरण अधिक रखता है, और जिसका सबसे न्यूनतम विचरण है वो संगतता अधिक रखता है। उदाहरण के लिए जूनियर अकाउंटेंट का मैंने एक प्रश्न लिया है। देखिए, चार कंपनियां हैं ए बी सी डी, इनके पाँच वर्षों के अध्ययन से एवरेज मूल्य और उसका स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल दिया गया है। आपसे कहा गया है वह कंपनी बताइए जिसका अंश सबसे अधिक स्थिर है। तो इस एवरेज प्राइस मतलब एक्स बार आपको दे दिया, स्टैंडर्ड डेविएशन दे दिया, आप standard deviation upon X bar into hundred करके कॉफिशिएंट ऑफ वेरिएंस सभी का निकाल दीजिए। देखिए मैंने निकाल रखा है, सीवी कॉफिशिएंट ऑफ वेरिएंस निकाल लीजिए। ए कंपनी का 3.6 डिवाइडेड बाय 25 इंटू हंड्रेड करके परसेंटेज आया 14.4, 26.67 बी का 15%, सी का 20%, डी का। इसमें सबसे हाईएस्ट 26.67 सबसे अधिक विचरणता को बताएगा और सबसे न्यूनतम 14.4 संगतता को बताएगा। जो हमारा प्रश्न था उसको आप देख लीजिए, सबसे अधिक स्थिर पूछा है तो ए आंसर हुआ, सबसे अधिक अस्थिर पूछता तो बी आंसर होता। तो इस प्रकार इस प्रश्न का उत्तर हमारा ए हुआ। चलिए और आगे बढ़ते हैं। स्टैंडर्ड डेविएशन के अब तक हमने standard deviation, quartile deviation, mean deviation के बारे में डिस्कस किया है। तो स्टैंडर्ड डेविएशन, सिक्स स्टैंडर्ड डेविएशन का रिलेशन होगा क्वार्टाइल डेविएशन के साथ नाइन क्वार्टाइल डेविएशन या इक्वल्स टू 7.5 मीन डेविएशन। इसकी मदद से अगर आपको एक वैल्यू दे दी जाए तो सेकंड वैल्यू आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट फार्मूला, अगर आपको क्वार्टाइल डेविएशन 5 दे दिया, आपको कहा स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल के बताइए, तो 5 into nine divided by six standard deviation calculate हो जाएगा। एंड नेक्स्ट जो स्क्रीन पे है आपके कंपटीशन एग्जाम के लिए अगेन इंपॉर्टेंट, नेचुरल संख्याएं जो एक से लेकर कंटिन्यूएशन में चलती हैं, उन संख्याओं का अगर आपको प्रमाप विचलन की गणना करने को कहा जाए तो ये फॉर्मूला आपको इस्तेमाल करना है। Standard deviation equals to one by twelve, ये अंडर रूट पूरा है, माफ कीजिएगा, one by twelve N square minus one. तो यदि मान लीजिए मैं बारह संख्याएं ले लेता हूं एक से बारह तक की, इन संख्याओं का मुझे प्रमाप विचलन निकालना है तो मैं फॉर्मूला रखूंगा बारह का square minus one into one by twelve का अंडर रूट, तो वैल्यू आ जाती है थ्री पॉइंट फोर फाइव।
ये नेचुरल संख्याओं का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने के लिए हो जाएगा। एक से लेकर आपको प्रश्न में पूछा जा सकता है स्टार्टिंग की तीस संख्याओं का आप स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल के बताइए। तो एग्जाम में आपके पास इतना समय नहीं होता कि एक से लेकर तीस तक लिख के आप उसका एक एक स्टैंडर्ड डेविएशन निकालें। इस फॉर्मूले को यूज़ करें, सीधे आंसर आ जाएगा। इसके बाद एक और इम्पोर्टेंट बात, स्टैंडर्ड डेविएशन दो वैल्यू का अगर निकालना हो तो सिंपल सा फॉर्मूला है, वो जो दो वैल्यूज दी गई हैं उन दोनों की रेंज निकाल लीजिए, क्योंकि दो ही वैल्यू हैं। जैसे पाँच और नौ मेरे पास में है, उनकी रेंज हो जाएगी हाईएस्ट वैल्यू नाइन और लोएस्ट वैल्यू पाँच, तो नौ माइनस पाँच चार डिवाइडेड बाय दो स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट हो जाएगा। तो जो रेंज की मदद से डिवाइडेड बाय टू करके आपको स्टैंडर्ड डेविएशन ज्ञात हुआ। आप पाँच और नौ का अगर स्टैंडर्ड डेविएशन नॉर्मल मेथड से कैलकुलेट करेंगे तो भी यही कैलकुलेट होगा। ये प्रमाप विचलन की लिमिट्स के बारे में बात करते हैं। एक्स बार से माइनस वन स्टैंडर्ड डेविएशन और एक्स बार से plus one standard deviation, minus one से प्लस वन के बीच की रेंज का जो प्रोबेबिलिटी परसेंटेज होगा, लिमिट होगी या प्रतिशत होगा, वो होगा 68.27 परसेंट। माइनस टू से प्लस टू के बीच की रेंज को आप प्रतिशत याद कर लें, 95.45 प्रतिशत होगा। माइनस थ्री से प्लस थ्री के बीच की रेंज 99.73 परसेंट होगी। स्टैंडर्ड डेविएशन पे अगेन कॉलेज लेक्चरर का हम एक क्वेश्चन लेते हैं। निम्न अपकिरण मापों में में से कौन सा माप श्रेणी के सभी पद मूल्यों पर आधारित है? विस्तार हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट को देखता है, क्वार्टाइल डेविएशन 25 परसेंट और 75 परसेंट को देखता है। स्टैंडर्ड डेविएशन एक ऐसा प्रमाप है जो कि शुरू से लेकर अंत तक सभी मूल्यों को चेक करता है, लेता है। इस वजह से ये आंसर हमारा सही हुआ। अब चलते हैं स्क्यूनेस पे, जो हमारा सेकंड पार्ट है आज के इस वीडियो का, विषमता। विषमता, जैसा कि आप स्क्रीन पे एक बेल शेप में सीरीज देख रहे हैं, सममित वितरण है। इस सममित वितरण की दशा में माध्य मध्य का बहुलक, क्योंकि इसके ठीक सेंटर पॉइंट पे होंगे तो ये तीनों इक्वल्स इक्वल होंगे, तो इसे इस दशा में विषमता का मूल्य शून्य हो जाएगा। मीन्स ऐसी सीरीज जिसकी फ्रीक्वेंसी जिस गति से बढ़ी उसी गति से वापस कम हुई, बेल शेप में कन्वर्ट हुई, तो यहाँ पर जो सेंटर पॉइंट होगा वही मीन और मीडियन होगा और इसमें किसी प्रकार की विषमता नहीं होगी। हम विषम यानी कि असममित वितरण की बात करें तो इस रिलेशन को हम वापस याद कर लें, x bar minus z equals to three x bar minus median. X bar minus z से भी हम हमारा विषमता ज्ञात कर सकते हैं, या जो सेकंड फॉर्मूला है three x bar minus median इस रिलेशन, इस वाले पार्ट से भी विषमता ज्ञात कर सकते हैं। देखिए बेल शेप जो मैंने आपको अभी बताया था उसके अंदर स्क्यूनेस नहीं होगा, लेकिन इस प्रकार का अगर शेप बनता है, फ्रीक्वेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन एक तरफ झुकाव ज़्यादा रख रहा है, तो इस केस में मोड का मूल्य इस जगह होगा और एक्स बार का मूल्य इस जगह होगा। ये नेगेटिव डायरेक्शन बताएगा। देखिए मान लीजिए यहाँ पे मीन है पंद्रह और मोड यहाँ सोलह है, तो ये सेकंड कंडीशन देखिए, पंद्रह में से सोलह माइनस करने पर माइनस आएगा, it means negative skewness हुआ। बीच वाली सिचुएशन जो हुई दोनों सेम है, पंद्रह और पंद्रह, तो स्क्यूनेस जीरो हो जाएगा। तीसरी सिचुएशन हम देखें जिसमें जो डेटा का फ्रीक्वेंसी है वो लेफ्ट हैंड साइड कर्व पर ज़्यादा झुका हुआ है, तो यहाँ पे मोड है मान लीजिए पंद्रह और हमारा एक्स बार सोलह है, सॉरी मोड हमारा चौदह पर है और एक्स बार पंद्रह पर है, तो जो पॉजिटिव आंसर आएगा वन, it means ये वाला जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा ये पॉजिटिव स्क्यूनेस रखता है। तो ऐसा भी आपसे पूछा जा सकता है ग्राफ देकर कि कौन ये जो ग्राफ दिया गया है ये कौन सा स्क्यूनेस रखता है, पॉजिटिव, नेगेटिव, जीरो या नन ऑफ the above. इसमें दो ऑथर्स के हमें फॉर्मूलाज याद करने होते हैं। पहला Karl Pearson's measure of skewness, जिसमें इन्होंने एक्स बार मीडियन और मोड इन्हीं के रिलेशन को काम में लिया, skewness equals to X bar minus mode, या फिर दूसरा formula three X bar minus median. Coefficient अगर आपको निकालना है, इसको सापेक्ष माप में बदलना है, तो आपको फॉर्मूला रखना होगा X bar minus Z divided by standard deviation, या second formula three X bar minus median upon standard deviation. एक और फॉर्मूला हमारे पास में है बाउलेज मेजर्स ऑफ स्क्यूनेस। इन्होंने फॉर्मूला दिया quartile three plus quartile one minus two median. अगर आपको इसका सापेक्ष माप निकालना है कॉफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस, तो फॉर्मूला रखेंगे Q three plus Q one minus two median divided by Q three minus Q one. Formulas ध्यान रखें क्योंकि इसमें सापेक्ष निकालने में प्लस वन प्लस ऊपर हुआ है, then नीचे की तरफ Q three minus Q one हुआ है। कॉलेज लेक्चरर 2014 में इसी स्क्यूनेस पर जो क्वेश्चन आया वो था बाउले का विषमता गुणांक का सही सूत्र क्या होगा। तो देखिए formula Q three plus Q one minus two median. Assistant statistical officer 2018 के एग्जाम में इसी स्क्यूनेस पर एक क्वेश्चन आया जो आपकी स्क्रीन पर है। यदि प्रथम चतुर्थक, द्वितीय चतुर्थक और तृतीय चतुर्थक किसी आवर्ती बंटन में तीन चतुर्थक हैं तो चतुर्थकों के मध्य कौन सा संबंध होगा यदि बंटन ऋणात्मक है। तो ऋणात्मक होने की दशा में ग्राफ जो है वो हमारा इस तरफ राइट हैंड साइड झुका हुआ होगा और पॉजिटिव होने में लेफ्ट साइड झुका हुआ होगा। तो जो ऋणात्मक होने की दशा में Q3 plus Q1 second quartile के डबल से छोटे होंगे। अगर पॉजिटिव है तो फिर Q3 plus Q1 2 Q2 से ग्रेटर होंगे। ये अपने को याद रखना होगा। और अगर यहाँ सममित शब्द लिख दिया जाए तो Q1 plus Q3 equals to two quartile two होगा। तो ये हमें याद रखना होगा। Thank you very much.